Excel tips and tricks part seven. इसमें हम देखने वाले हैं कि हमने डायनामिक चार्ट कैसे बनाना है एक्सेल के अंदर। डायनामिक चार्ट का मतलब है कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं लाहौर करता हूँ तो यहाँ पे लाहौर का जो मीन टेम्परेचर का चार्ट जो हमने बनाया हुआ है, इसका कलर कुछ इस तरीके से हो जाए, ठीक है। तो उसको करने के लिए ज़ाहिर बात है अगर हम इसको चेंज करते हैं, लाहौर का वहीं पे है और कराची का चेंज किया तो यहाँ पे कराची का चेंज ऑटोमेटिकली होना चाहिए। तो उसको करने के लिए क्या करते हैं, सबसे पहले मैं कंट्रोल ज़ी दबाता हूँ। ज़ी दबाने के बाद तो इस डायनामिक चार्ट को बनाने के लिए हम क्या करेंगे, हम इस सेल पे जाएंगे, इक्वल टू लगाएंगे, इफ़ का फॉर्मूला लगाने के बाद टैब दबाने के बाद हम कहेंगे अगर फैसलाबाद मतलब ये वाला सेल इज़ इक्वल टू इस सेल की वैल्यू के है तो क्या करो, कॉमा, अगर ये ट्रू है तो ये वाला यहाँ पे प्रिंट कर दो, अगर ये फॉल्स है तो इसको खाली छोड़ दो, ठीक हो गया, ब्रैकेट बंद। तो होगा क्या, अब यहाँ पे अगर हम फैसलाबाद सेलेक्ट करते हैं तो आप देखें कि यहाँ पे ये प्रिंट हो जाता है। और जैसे ही मैं इसको नीचे सारे को ड्रैग करता हूँ, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं लाहौर करता हूँ तो लाहौर वाला यहाँ पे आना चाहिए था। हमने ये वाला कॉलम जो है इसे लॉक करना है, तो ये वाला कॉलम क्या है, बी इलेवन। यहाँ पे आने के बाद हम इसको एफ फोर दबाएंगे तो ये लॉक हो जाएगा। लॉक करने के बाद हम इसको डबल क्लिक करते हैं तो ये पूरे का पूरा लॉक हो गया। आप यहाँ पे देख सकते हैं इसके अंदर भी लॉक है, इसके अंदर भी लॉक है, मतलब ऊपर से नीचे तक आया लेकिन ये वाला वैसे का वैसे ही रहेगा। अब यहाँ पे जैसे हम वैल्यू चेंज करते हैं, आप देखें वहाँ पे वैल्यू चेंज हो रही है और साथ में यहाँ पे भी हमारे पास ग्राफ के अंदर भी कलर चेंज हो रहा है। गौर करें आप ज़रा, ठीक है, कलर तो चेंज हो रहा है लेकिन हम क्या चाहते थे, हम चाहते थे कि इसके ऊपर आए। तो हम इस पर क्लिक करने के बाद बेसिकली क्या करेंगे, ये मैं अभी आपको दिखाता हूँ। हम यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे जाने के बाद सीरीज़ को ओवरलैप कर देंगे, ठीक है। ओवरलैप करेंगे तो इसके ऊपर आ जाएगी। अब देखें जहाँ पे हम चेंज कर रहे हैं वो फ़ौरन फ़ौरन कलर जो है वो चेंज कर रहा है। अगर आपने इसको गैप में रखना है तो ये आपकी मर्ज़ी है, आप इस तरीके से कर लें कि गैप में आए, लेकिन बेहतरीन तरीका ये होता है कि आप सीरीज़ को यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद इसे ओवरलैप कर दें, ठीक हो गया, तो ये चेंज हो गया। अगर कलर आपने इसका करना था ब्लू, जैसे कि हमने स्टार्ट में रखा था, तो ये ब्लू हो जाएगा। तो आप जैसे इसको चेंज करेंगे यहाँ से आपका जो वहाँ पे ग्राफ है वो इंटरेक्टिव बन रहा है। हम नेक्स्ट टिप्स एंड ट्रिक्स में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।